Hey everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. जैसे कि आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे BHIC 133 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर, जो आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम टोटल दो क्वेश्चन का कंप्लीट करेंगे, क्लियर, जिसमें से दोनों के दोनों क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए, क्लियर। ये आज का सेशन जो है, आज के क्लास जो है IGNOU के bag program से के सेकेंड ईयर के है, हिस्ट्री सब्जेक्ट BHIC 133 के लिए है। जैसे कि पहला सवाल है, जागीर के विभिन्न प्रकारों में से प्रत्येक पर दो पंक्तियां लिखिए। मतलब जागीर व्यवस्था जो थी उस पर, पर उसके प्रकारों पर जो है ना कम से कम दो पंक्तियां लिखना है, इम्पोर्टेंट है। जैसे कि इसका आंसर है, आमतौर पर चार प्रकार के राजस्व आवंटन किए जाते हैं। मतलब कि आमतौर पर जो है जनरली चार प्रकार के जो है ना जागीरें आवंटन मतलब बंटवारा किए जाते थे। जैसे कि पहला है, वेतन के रूप में दी गई जागीर को जागीर तनख्वाह के रूप में जाना जाता था। मतलब वेतन के रूप में जो था, जो जिनको मतलब मासिक वेतन के रूप में दिए जाते थे उसको जो है ना जागीर व्यवस्था के रूप में जागीर तनख्वाह के रूप से जाना जाता था। अब सेकेंड है, किसी व्यक्ति को दी गई सशस्त्र जागीर को मशरूत जागीर कहा जाता था। जैसे ये प्रकार हैं जागीर व्यवस्था के जो है ना चार प्रकार के आवंटन किए जाते थे, राजस्व आवंटन किए जाते थे, उसमें से ये भी है। उसके बाद तीसरा है, पद और कार्य से रहित जागीरों को इनाम जागीर कहा जाता था। जो पद और जो कार्य करते थे, पद रहित जो होते थे उसको रहित जो है ना उसको जागीरों को जो है ना इनाम के रूप में दिए जाते थे, उसको इनाम जागीर कहा जाता था। और जमींदारों को, जमींदारों और स्वायत्त शासकों को जब उनके अपने क्षेत्र जागीर के रूप में दिए जाते थे जाते थे तो उसको वतन जागीर कहते थे। जैसे कि जमींदार हुआ और स्वायत्त शासक जो हुआ था वो कार्य क्षेत्र जो थे अपने क्षेत्र पर जागीर के रूप में जो है ना वसूलते थे, उसको जो दिया जाता था उसको वतन जागीर कहते थे, क्लियर। उसके बाद जहाँ ये जागीर व्यवस्था के जो है ना जो चार प्रकार थे वे जाने। अब हम लोग कुछ पंक्तियाँ के बारे में जान जाते हैं जो क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। जैसा कि जहांगीर के शासनकाल में मुसलमान कुलीनों को वतन जागीर से मिलती जुलती जागीरें दी गई। मतलब कि जहांगीर के शासनकाल में जहांगीर के द्वारा जो है ना मुसलमान कुलीन वर्गों के जो है ना वेतन जागीर जिसके तनख्वाह के रूप में तनख्वाह ए जा तनख्वाह के रूप में जो है ना दिया जाता था उसको उन्हें ही जो है ना अलतंगा अलतंगमा के नाम से जाना जाता था। मतलब कि जो वेतन जो दिया जाता था वो वेतन जो जागीर से मिलती थी मिलती जुलती थी उसको जो है ना अलतंगमा के नाम से जाना जाता था। और उसके बाद तनख्वाह जागीर का जो है जो फर्स्ट पॉइंट था, तनख्वाह जागीर का हर तीन चार साल पर स्थानांतरण होता था। मतलब कि तनख्वाह जागीर जो है हर तीन चार साल पर रूपांतरण होता था, बदलाव होता था उस पर। उसके बाद वतन जागीर आनुवंशिक और अस्थांतरणीय होती थी। मतलब वतन जागीर जो थी वे वंशानुगत होती थी, अनुवांशिक, जैसे कि उसका पिता है तो पिता के बाद बेटा, बेटा के बाद मतलब पोता, इस तरह से मतलब उसके जागीर व्यवस्था होती थी। और उसके बाद अस्थांतरणीय होती थी, ठीक है। कभी कभी वतन जागीर जो था, वतन जागीर को कुछ समय के लिए खालसा में भी परिवर्तित किया जा सकता था। मतलब वतन वतन जागीर को जो है ना कुछ समय के लिए खालसा भूमि में, मतलब खालसा नहीं था, खालसा उसमें उसमें भी परिवर्तित किया जा सकता था। उसके बाद सोलह सौ उनास सॉरी सोलह सौ उनासी में औरंगजेब ने जोधपुर के मामले में भी ऐसा किया था। जैसा कि अभी औरंगजेब ने मुसलमानों को जो ना, मुसलमान कुलीनों के वतन जागीर मिलती जुलती को जो है करवाया था। उसके बाद जो है सोलह सौ उनासी ईस्वी में औरंगजेब ने ये जोधपुर के मामले में ऐसा किया था। उसके बाद जब किसी जमींदार या स्थानीय सरदार को मनसबदार बनाया जाता था तब उसका वेतन उसकी वतन जागीर की आय से कम होता था। जब ऐसे किसी जमींदार को जो ना वहाँ के सरदार बनाया जाता था, उसका वेतन जो उसकी वतन जागीर व्यवस्था से कम होती थी, मतलब कि जो वतन जागीर होता था वह वेतन से जो तनख्वाह होती थी, मंथली होती थी, उससे जागीर वतन जागीर ज़्यादा होती थी। उसके बाद महाराजा जस जसवंत सिंह को मारवाड़ में वतन जागीर और हिसार में जागीर तनख्वाह प्रदान की गई थी। मतलब एक महाराजा थे जसवंत सिंह, उसको मारवाड़, मारवाड़ एक जगह का नाम है, वहाँ पर वतन जागीर और हिसार में जो है जागीर तनख्वाह प्रदान की गई थी। इस तरह से जो है ना ये जागीर फर्स्ट क्वेश्चन जो था जागीर के विभिन्न प्रकार और उसके बारे में जो बताना था वो कंप्लीट होता है। इस तरह से आप इसको आप कंप्लीट कर सकते हो। आप वीडियो को रोक के इसको लिख लीजिए, उसके बाद इसको कंप्लीट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्लियर। उसके बाद अब सेकेंड क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। जैसा कि सेकेंड में है, लघु स्तर के उद्योग में पूंजी निवेश के स्रोत क्या थे, इस क्षेत्र में निवेश करने वाले पूंजीपति कौन थे। ये क्वेश्चन है आपके एग्जाम में लिए, एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि इसका है पूंजी के स्रोत, यानी कि पूंजी के स्रोत किस तरह से थे उसके बारे में समझेंगे। लघु स्तर के उद्योगों का सामान्य रूप से औपचारिक बैंकों के क्षेत्र से बहुत कम या नहीं के बराबर संबंध था। लघु स्तर मतलब कि छोटे स्तर पर जो है जो उद्योगपति थे, बिजनेसमैन होते थे, सामान्य रूप से मतलब जनरली औपचारिक मतलब कि रूल नियम के तरह से बैंकों के क्षेत्र में जो ना वो उसका बहुत कम या नहीं के बराबर उसके संबंध थे, मतलब बैंकों से कोई ज़्यादा नाता नहीं था। उसके बाद इनके अनौपचारिक साख के बाज़ारों में से भी बहुत कम संबंध है, मतलब इसके अनौपचारिक जो साख बाजार थे उससे भी बहुत कम संबंध थे, मतलब लघु स्तर का जो ना बैंकों से बहुत कम ही, मतलब बैंकों व बाज़ारों से बहुत कम संबंध था, बहुत कम गहरा संबंध था। उसके बाद कार्यशील पूंजी के वित्त का मुख्य रूप से व्यापार ऋण थे, मतलब कार्यशील और पूंजी जो थे वित्त मुख्य रूप से व्यापार ऋण थे, जैसा कि यह आज भी है। उसके बाद इस बात से यह साबित होता है कि कुछ शहरों में अन्य के मुकाबलों अस्थायी पूंजी के ऋण ज़्यादा आसानी से प्राप्त किए जा सकते हैं। जैसे कि यह साबित हो सकता है कि जैसे शहरों में अन्य के जो बाकियों के मुकाबले जो है ना अस्थायी पूंजी जो होता है उसका ऋण जो होता है ज़्यादा आसानी से प्राप्त किया जा सकता है।
उसके उदाहरण के लिए सूरत एक ऐसा वस्त्र उद्योग का केंद्र था, मतलब उस सूरत जो वर्तमान समय में गुजरात में है, उसके बाद यहाँ एक ऐसा उद्योग मतलब वस्त्र उद्योग है जहाँ के मालिक और व्यापारियों द्वारा उनके ठेकेदारों को मशीनों की खरीदारी के लिए ऋण नियमित रूप से दिए जा गए। ऐसे व्यवहार कितने सार्वभौमिक थे और वे कुछ विशेष शहरों में ही क्यों होते थे, ये स्पष्ट अभी तक नहीं हुआ है। क्लियर। उसके बाद अब हम लोग पूंजीपति के बारे में जानेंगे। थोक के व्यापारी मतलब थोक विक्रेता कच्चे माल के आय तक, मतलब कच्चे माल जो खरीद खरीदता था वो, उसके बाद और फैक्ट्रियों के मालिक नए प्रकार के पूंजीपति थे। क्लियर। कुछ उद्योगों में जो है ना विशेष तौर से हथकरघा बुनाई मतलब हाथों से बनाए गए, उसके बाद पूंजीपतियों को ज़्यादातर कारीगर समुदायों से ही आने का रुझान था। पूंजीपतियों का ज़्यादातर कारीगरों से ही आने का से आने का रुझान था। उसके विपरीत जो है, इसके अलावा जो है चमड़े के सिझाने के उद्योग में पूंजीपति व्यापारी समुदायों से आए आए। उसके बाद इन बातों से निर्धारित होता था कि पूंजीपति किस पृष्ठभूमि से आएंगे। उसके संभवतया इसके तीन प्रमुख कारण थे। जैसे पूंजीपति के जो ना पृष्ठभूमि कैसे आएंगे, इसके तीन प्रमुख कारण थे। जैसे कि पहला है कुशलता के स्तर में अंतर का महत्व था। बहुत से हस्तशिल्पों में शिल्पकारिता एक महत्वपूर्ण संसाधन थी और जिनके पास एक प्रकार की पूंजी थी वे अक्सर व्यापार को भी नियंत्रित कर सकते थे। बुनाई में चमड़े की सिझाई जैसे शिल्प की अपेक्षा जहां अंक अकुशल कारीगर थे, यह तर्क ज़्यादा काम करता था। क्लियर। उसके दूसरे में जो था, इस बात का भी महत्व था कि क्या शिल्प जो मतलब शिल्प मतलब हाथों से बनाया गया था, निर्यात उन्मुख उन्मुख था अथवा घरेलू बाजारों की तरफ उन्मुख था। ठीक है। निर्यात योग्य शिल्पों में मतलब व्यापार के व्यापक स्तर और बाजार की प्रकृति के कारण कार्यशील पूंजी और सूचना दोनों दुर्लभ संसाधन थे। यहाँ उत्पादन पर जो है ना व्यापारियों का अधिक नियंत्रण था। ये सेकंड हुआ। उसके बाद अब तीसरा है सामाजिक पदानुक्रम का भी महत्व था। चमड़ा सिझाने वाले कारीगरों के लिए उच्च जातियों के पड़ोसियों के लिए प्रतिरोध के कारण व्यापार के लिए ऋण प्राप्त करना या एक नए सामाजिक प्रतिबंधों का सामना नहीं करना पड़ा। क्लियर। ये तीन प्रकार हुए जो पूंजीपतियों की पृष्ठभूमि मतलब कहाँ से आएंगे उसके बारे में। अब समझेंगे संस्थाएं और संगठन, यही लघु स्तर के बारे में। परंपरागत उद्योग में जो है सामूहिक संगठन अक्सर कई महत्वपूर्ण भूमिकाएं अदा करते हैं। ऐसी संस्थाओं के माध्यम से मालिक उनके पर्यवेक्षकों को संभावित प्रतियोगियों के रूप में उभरने पर नियंत्रण करते हैं। उद्योग विशेष में कार्यरत अंदर वाले बाहरी तत्वों के प्रवेश पर नियंत्रण रखते हैं और इनके माध्यम से औद्योगिक संबंधों को लेकर होने वाले द्वंद्वों को नियंत्रण में रखा जा सकता है।
इसके अतिरिक्त किसी भी व्यापार को ऋण और बीमे की आवश्यकता होती है, जिसमें बाजार अच्छे कानून का अच्छे कानून या काफ़ी विश्वास के बिना भी काम नहीं कर सकते। उसके बाद जहाँ ये बाजार अल्पविकसित होते हैं वहाँ सामूहिक संगठन विश्वास का उत्तरदायित्व निभाते हैं। मध्यकालीन यूरोप में जो है कारीगरों के गिल्ड मतलब श्रेणियाँ इनमें से कुछ कार्यों को करते थे। भारत में इस प्रकार की कारीगरों की श्रेणियाँ औपचारिक रूप से कम होती थी, लेकिन फिर भी इनमें से कुछ भूमिकाओं को निभाने के लिए को निभाने के लिए जाति समुदाय के संगठन विकसित हुए थे। इस तरह से सेकेंड क्वेश्चन का भी आंसर कंप्लीट होता है। क्लियर? अब इसको कंप्लीट जरूर कीजिएगा, ठीक है। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर दबा दें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। और उसके बाद बहुत ही जल्द नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर अपलोड होगा, आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए। चलिए, thank you so much.